अगर आपके फ़ोन की सेटिंग डिलीट हो गई है या आपके फ़ोन के स्क्रीन पे आपका जो setting wala आइकॉन होता है या सेटिंग का जो ऐप होता है ये आपके फ़ोन से डिलीट हो गया है, नहीं शो हो रहा है स्क्रीन पे, तो इसे आप वापस अपने फ़ोन पे कैसे लाएंगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको कुछ ट्रिक बता रहे हैं, आप अपने फ़ोन में इन ट्रिक को अप्लाई करिएगा। आपके मोबाइल में जो ये सेटिंग का आइकॉन गायब हो गया है या डिलीट हो गया है आपके मोबाइल से, आपके मोबाइल की स्क्रीन पे शो नहीं हो रहा है, वो वापस से आपके मोबाइल की स्क्रीन पे शो होने लगेगा। इसके लिए आपको मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन पैनल ओपन करिए। नोटिफिकेशन पैनल ओपन करिए, जहाँ से आप अपने फ़ोन का इंटरनेट चालू करने के लिए जाते हैं या टॉर्च वगैरह, ब्लूटूथ वगैरह चालू करने के लिए जाते हैं। इस तरीके से नोटिफिकेशन पैनल ओपन करिएगा तो यहाँ पे ऊपर आपको देखिएगा, जहाँ पे आपका बैटरी शो होता है उसके जस्ट ऊपर आपको सेटिंग का आइकॉन देखने को मिलेगा। अगर आपका फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल नीचे से ओपन होता होगा तो आपको नीचे चेक कर लेना है। नीचे जैसे आप देखिएगा तो वहाँ पे भी आपको साइड में ये सेटिंग का आइकॉन देखने को मिल जाएगा। आपको इस सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करिएगा तो देखिएगा आपके फ़ोन की सेटिंग यहाँ इस तरीके से ओपन हो गई है, लेकिन आपके मोबाइल की स्क्रीन पे अभी भी आपका जो सेटिंग का ऐप है वह या ऐप जो ऐप का आइकॉन आता था वो नहीं शो हो रहा है। तो उसको ओपन करने के लिए आपको ये चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल का जो आ, सेटिंग है वो सेटिंग कहीं हाइड तो नहीं है। तो आपको इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से ऊपर आपको सर्च करना है। सर्च पे जाके यहाँ पे आपको टाइप करना है हिडन ऐप। आपके फ़ोन पे हिडन ऐप के नाम से एक सेटिंग मिलेगी। अगर हिडन ऐप के नाम से नहीं सर्च होके आता है तो आप यहाँ पे हाइड ऐप या ऐप हाइड सर्च करिएगा, इस तरीके से आपको मिल जाएगा। ये जैसे ही मिल जाता है तो आपको इस तरीके से ओपन करना है और यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको ये देख लेना है कि आपके फ़ोन पे देखिए इस तरीके से जैसे आप हिडन ऐप की सर्च करिएगा तो ये देख लेना है कि आपके फ़ोन पे सेटिंग का जो ऐप होता है यहाँ पे हाइड तो नहीं है। फ़ोन पे यहाँ पे ये दिख रहा है एक एक ऐप आपको दिख रहा है। इस तरीके से आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पे इसके जगह कोई भी सेटिंग के नाम से तो नहीं आ रहा। अगर सेटिंग के नाम से आ रहा है उसके जस्ट सामने सेटिंग ऑन है, इसको आपको ऑफ कर देना है। अगर यहाँ पे ऑफ दिखा रहा है, सभी का ऑफ दिखा रहा है, आपका सेटिंग का यहाँ पे आइकॉन नहीं आ रहा है या ऑफ दिखा रहा है, तो आपको यहाँ से सिंपली बैक हो जाना है और अब आपको यहाँ पे दूसरी सेटिंग करना है, चेक करना है। तो आपको यहाँ से नीचे स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे आपको ऐप करके मिलेगा। आपके फ़ोन पे ऐप के नाम से होगा या मैनेज ऐप के नाम से होगा या हो सकता है आपके फ़ोन पे ऐप लिस्ट के नाम से हो। हमारे फ़ोन पे अभी ऐप्स के नाम से है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। आपके फ़ोन पे ऐप्स की जगह में ऐप लिस्ट हो सकता है या मैनेज ऐप्स हो सकता है। तो जैसे आप यहाँ पे मैनेज ऐप पे क्लिक करिएगा तो कुछ उस इस तरीके से आपके फ़ोन पे ओपन होगी। आपके फ़ोन की जितने भी ऐप होंगे वो सारे यहाँ पे ओपन होंगे। यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर की एक सेटिंग खोज करके आपको ओपन करना है इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करके। तो देखिए हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके हम यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर की जो सेटिंग है वो हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से खोज लेते हैं। ये आप देख सकते हैं ये सिस्टम लॉन्चर की ये सेटिंग है, इसको हम खोज लिए हैं। इसको हमको ओपन करना है इस तरीके से।
इसको ओपन करने के बाद नीचे हमको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा, क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे। इसके बाद क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। कुछ भी डिलीट नहीं होगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। बस आपके जो ऐप है थोड़ा इधर उधर हो जाएंगे, इनको आप दोबारा से सेट कर लीजिएगा। और इसको करने के बाद अब आप अपने फ़ोन को एक बार बंद बंद करके आप चालू करिएगा, अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करिएगा। आप देखिएगा आपके फ़ोन पे यहाँ जो सेटिंग का आइकॉन डिलीट हो गया था या गायब हो गया था वो वापस से आपके मोबाइल की स्क्रीन पे शो होने लगेगा। अगर फिर भी नहीं शो होता है तो मैं आपको यहाँ पे दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। आप डायरेक्ट अपने फ़ोन की सेटिंग में जाने के लिए या तो आप इस तरीके से नोटिफिकेशन पैनल पे यहाँ पे आ करके और ये सेटिंग का आइकन पे जा करके आप यहाँ पे अपने फ़ोन की सेटिंग में आप जा सकते हैं, या आप यहाँ पे नहीं आ रहा तो आप सिंपली यहाँ पे अपने फ़ोन का प्ले स्टोर में जा करके इस तरीके से प्ले स्टोर में जाइए और सेटिंग्स करके सर्च करिएगा तो आपके फ़ोन पे यहाँ पे थर्ड पार्टी कोई भी ऐप मिल जाएंगे। कोई भी ऐप आप यहाँ से अपने फ़ोन पे इंस्टॉल करके फ़ोन का सेटिंग होता है उस पर आप जा सकते हैं। अगर इसके बाद भी नहीं होता है तो अब आपको अपने फ़ोन का जो हार्ड रीसेट होता है, जिसको आप फॉर्मेट बोलते हैं, वो आपको अपने फ़ोन को फॉर्मेट करना पड़ेगा, रीसेट करना पड़ेगा। जब तक आप अपने फ़ोन को फॉर्मेट रीसेट नहीं करेंगे तब तक आपके फ़ोन पे जो आपका डिफ़ॉल्ट setting app था वो आपके फ़ोन पे नहीं आएगा।